नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का वीडियो हमारा Transistor के ऊपर है कि बहुत भाई जो हैं सर्किट बनाते हैं, नए सर्किट बनाते हैं, नए प्रोजेक्ट बनाते हैं। तो यहाँ पर तीन Transistor जो हैं वो सबसे ज़्यादा यूज होते हैं सर्किट के अंदर, 546, 547 और 548। अब यहाँ पर बहुत भाई को ये दिक्कत होती है कि अगर इन Transistor में क्या होता है कि जैसे किसी शॉप पे लेने गए या कोई ऑनलाइन कहीं परचेस कर रहे हैं तो कभी-कभी कोई कोई Transistor उन्हें नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आप इन ट्रांजिस्टरों को कैसे यूज कर सकते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो में पूरा बने रहें। और यहाँ पर मैं टोटल ही आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप कौन सा Transistor कहाँ पर यूज कर सकते हो। तो ये Transistor हमें कुछ इस तरीके से मिलते हैं। देखिए बी सी ये पाँच सौ सैंतालीस Transistor है, ये देखिए। तो इस तरीके से ये Transistor है अब हमारे पास। और ये तीनों Transistor की जो लेग है वो बिल्कुल सेम है। यहाँ पर पहली पिन इसकी कलेक्टर है, दूसरी पिन इसकी बेस है और तीसरी पिन ईमीटर है। यानी कि तीनों Transistor की जो लेग है वो सेम है, यानी कि बेस तीनों का बीच के अंदर है। और यहाँ पर जो फर्स्ट पिन है वो इसकी कलेक्टर है और जो लास्ट वाली पिन है वो इसकी ईमीटर है। तो ये तो इसका क्लियर हो गया कि तीनों Transistor सेम है और तीनों Transistor में हम यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं कि जब आप कोई भी सर्किट बनाते हैं तो वहाँ पर बात आती है वोल्टेज की, कि वहाँ पर आपके पास जो वोल्टेज है जिस सर्किट में आप इसको यूज करेंगे वो सर्किट कितने वोल्टेज का है। देखिए यहाँ पर जो ये बी सी पाँच सौ छियालीस जो हमारा Transistor है, ये वाला हमारा कितने वोल्टेज का है, ये है हमारा पैंसठ वोल्ट का। यानी कि आपके पास कोई ऐसे सर्किट में ये लग रहा है Transistor जहाँ पर वोल्टेज पैंसठ और साठ के बीच में है, तो आप इस Transistor का यूज कर सकते हो। यहीं पर बात करते हैं कि बी सी पाँच सौ सैंतालीस जो हमारा Transistor है इसकी वोल्टेज कितनी है, इसकी है हमारी पैंतालीस वोल्ट। आपके पास कोई ऐसा सर्किट है जिसके अंदर चालीस से पैंतालीस वोल्ट या तीस वोल्ट के आसपास है तो आप इस Transistor को यूज कर सकते हो। और यहीं पर पाँच सौ अड़तालीस जो हमारा Transistor है ये होता है हमारा तीस वोल्ट का, ये हमारा तीस वोल्ट का Transistor है। और कहीं पर आप बारह वोल्ट, चौबीस वोल्ट, अट्ठारह वोल्ट का कोई सर्किट बना रहे हो तो आप ये तीस वोल्ट का Transistor यूज कर सकते हो। अब यहाँ पर बहुत भाई का ये क्वेश्चन होगा कि अगर हमें पाँच सौ अड़तालीस Transistor नहीं मिला, ये वाला Transistor हमें यहीं नहीं मिला, तो क्या हम पाँच सौ सैंतालीस Transistor को लगा सकते हैं? यस, यहाँ पर लगा सकते हैं, ये वाला Transistor आप लगा सकते हैं। और अगर आपको इन दोनों Transistor में से कोई सा भी नहीं मिला, यानी कि पाँच सौ सैंतालीस भी नहीं मिला, पाँच सौ अड़तालीस भी नहीं मिला, दोनों में से कोई भी Transistor आपके पास नहीं है, तो यहाँ पर आप पाँच सौ छियालीस Transistor को इन दोनों की जगह पे लगा सकते हो। क्यों लगा सकते हैं? क्योंकि इसकी वोल्टेज ज़्यादा है।
और जिस Transistor की वोल्टेज ज़्यादा होती है उसको यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसकी लैग सेम है। देखिए बेस कलेक्टर इमीटर बिल्कुल सेम है, यहाँ पर तीनों Transistor के अंदर डेटा भी बिल्कुल सेम है, लेकिन वोल्टेज यहाँ पर कम ज़्यादा है। तो Transistor में कभी भी याद रखें कि अगर हमारे पास ज़्यादा वोल्टेज का Transistor है तो उसको हम कम वोल्टेज के Transistor को चेंज करके लगा सकते हैं, क्योंकि ये वोल्टेज हमारा जो सेट हो जाएगा, क्योंकि ये ज़्यादा वोल्टेज का Transistor है। तो इस तरीके से हम किसी भी सर्किट में कोई भी Transistor को लगा सकते हैं। बस हमें उसका वोल्टेज देखना होता है कि जिस जगह पे हमारे सर्किट में कोई भी Transistor लगा हुआ है तो वहाँ पर जो उसका वोल्टेज है वो वोल्टेज हमारे दूसरे Transistor को अगर हम चेंज करके लगा रहे हैं तो उसका वोल्टेज उस Transistor से ज़्यादा होना चाहिए या उसके बराबर होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। अब यहीं पर बात करते हैं कि अगर 546 Transistor किसी सर्किट में लगा हुआ है तो वहाँ पर हम 548 जो हमारा Transistor है वो हम नहीं लगा सकते, क्योंकि इसका वोल्टेज 30 है। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।